हर हर महादेव। गंगोत्री धाम के कपाट बंद होने के बाद अगर आप गंगा माता के दर्शन करना चाहते हैं, वो आप कहाँ करेंगे, मेरा आज का वीडियो इसी टॉपिक से जुड़ा। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप गंगोत्री धाम के कपाट क्लोज होने के बाद उनके शीतकालीन दर्शन कहाँ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। जैसा कि आप सभी को मालूम ही है, विश्व प्रसिद्ध गंगोत्री धाम के कपाट अन्नकूट के पावन पर्व पर मंगलवार यानी 14 नवंबर 2023 को ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर शीतकाल के लिए विधि विधान के साथ बंद कर दिए गए हैं। इस बार गंगोत्री और यमुनोत्री धाम के कपाट 22 अप्रैल को खुले थे, जिसके बाद chardham yatra शुरू हो गई थी और इस बार उत्तराखंड में चारधाम तीर्थ यात्रा ने अपना एक नया ही रिकॉर्ड बनाया है। 13 नवंबर तक चारों धामों में पचपन पॉइंट एटी नाइन लाख तीर्थयात्रियों ने दर्शन किए। लगभग छप्पन लाख तीर्थयात्री इस बार चारों धामों में आए हैं और दर्शन किए हैं। अब चूँकि गंगोत्री धाम के कपाट बंद हो चुके हैं, तो आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो गंगोत्री धाम के दर्शन करना चाहते हैं, यानी उनकी जो डोली है उनके दर्शन करना चाहते हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा, जो गंगोत्री धाम के कपाट बंद होते हैं तो गंगा माता की डोली लेकर तीर्थ पुरोहित मुखवा के लिए प्रस्थान करते हैं। मुखवा एक गांव है जहां पर गंगा मंदिर है, वहां डोली रात्रि विश्राम चंडी देवी में करती है और उसके बाद 15 नवंबर को गंगा की डोली मुखवा स्थित गंगा मंदिर में पहुंचेगी और वहीं पर आप अगले छः महीने के लिए गंगा माता के दर्शन कर सकते हैं। तो यहाँ मैं आपको उस मंदिर की पूरी लोकेशन दिखाने वाला हूँ कि आप किस तरह मुखवा गाँव पहुँच सकते हैं और वहाँ गंगा माता के दर्शन कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए, मैंने गूगल पे Mukhba Temple लिखा है और यहाँ मैं सीधा मैप वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। मैप वाले ऑप्शन में क्लिक करते ही आपके सामने देखिए कुछ इस तरह का ऑप्शन आता है। ये जो मंदिर है ये आपका गंगोत्री की तरह ही दिखाई देता है, लेकिन ये गंगा माता का मंदिर है जहाँ आपका शीतकालीन की पूजा छः महीने के लिए गंगा माता की की जाती है। जब गंगोत्री धाम के कपाट बंद किए जाते हैं तो यहीं पर उनकी डोली को विराजमान किया जाता है और यहीं पर आप उनके दर्शन कर सकते हैं। ये देखिए, ये अंदर का दृश्य है और कुछ इस तरह का मंदिर वहाँ दिखाई देता है। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप हरिद्वार से इस जगह कैसे पहुँचेंगे। तो यहाँ मैं दोबारा से गूगल गूगल पे आता हूँ। अब यहाँ देखिए, मैं हरिद्वार टू Mukhba Temple लिखता हूँ और यहाँ आपके लगभग आठ घंटे यहाँ लगने वाले हैं। और ये हरसिल में स्थित है। आप सभी को पता होगा, जब आप गंगोत्री धाम जाते हैं तो उससे पहले ही आपका हरसिल पड़ता है। हरसिल एक बहुत ही खूबसूरत जगह है जहाँ आप में से काफ़ी लोग रुके भी होंगे। ये देखिए, ये पूरी लोकेशन है, ठीक है। यहाँ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, थोड़ा जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो मेन रोड है, मेन रोड से आपको थोड़ा अंदर जाना होगा। यहीं पर आपका ये मंदिर है जहाँ पे आप ऑफलाइन दर्शन कर सकते हैं, यानी शीतकालीन दर्शन कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें गंगोत्री की ही, तो देखिए गंगोत्री आपका ये है। तो गंगोत्री से काफ़ी पहले ही आपका मुखवा गाँव पड़ता है, वहीं पर आपको गंगा मंदिर मिलेगा और वहीं पे जाके आप यहाँ दर्शन कर सकते हैं। तो आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो कपाट बंद होने के बाद गंगोत्री धाम के दर्शन करना चाहते हैं, तो अगले छः महीने गंगोत्री धाम की पूजा यानी जो उनकी मूर्ति होती है उनकी पूजा आपको यहाँ मुखवा मंदिर में मिलेगी। आप यहाँ जाके बहुत आराम से दर्शन कर सकते हैं। यहाँ जाने में मात्र आपको आठ घंटा लगने वाला है और एक ही दिन में आप वापसी उत्तरकाशी भी आ सकते हैं या फिर आप चाहे तो वहाँ पे भी रुक सकते हैं। वहाँ पे भी आपको होम स्टे जैसी जगह मिल जाएगी जहाँ पे आप बहुत ही आराम से अपना नाइट होल्ड कर सकते हैं। बाकी हर्षिल एक ऐसी जगह है जहाँ अगर आप जाएंगे तो आपको ये खुद ही खूबसूरत जगह लगेगी। आप में से काफ़ी लोग गए भी होंगे तो इसके बारे में मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। बाकी जो लोग देखिए गंगोत्री धाम जाना चाहते थे उनको मैंने बता दिया है कि वो सर्दियों में यहाँ गंगा माता की पूजा कर सकते हैं। अब चूँकि कपाट बंद हो चुके हैं तो आप में से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो अब कपाट बंद होने के बाद भी जाना चाहते हैं। तो कल ही मैंने देखिए बद्रीनाथ धाम के बारे में बताया था और केदारनाथ धाम के बारे में आपको यहाँ बता चुका हूँ कि आप कहाँ दर्शन कर सकते हैं। आज मैंने आपको गंगोत्री धाम के बारे में बताया। अगले वीडियो में आपको यमुनोत्री धाम के बारे में बताऊंगा कि आप यमुनोत्री धाम के दर्शन शीतकाल में कहाँ कर सकते हैं। तो आप मेरे साथ इसी तरह जुड़े रहिए। अगले साल फिर से यात्रा स्टार्ट होनी है और मैं फिर से आप लोगों के लिए यात्रा से जुड़े इसी तरह अपडेट लाता रहूँगा। तो आज के लिए बस इतना ही। हर हर महादेव।